जनपद मिर्जापुर का आती प्रतिष्थित होटल श्रीजी होटल में आज हम मौजूद हैं और समूचे जनपद मिर्जापुर के प्रतेक नागरीकों के अंदर एक ही बात की चर्चा है कि अब पेरिस के तरज पर जनपद मिर्जापुर में सुविधाएं मुहया होने लग यह वो तमाम लोगों को अपनी तरफ आकर्शित भी कर रहा है फिलहाल विश्विस्तरी गुडवत्ता और सुविधा से संपन्द इस श्री जी होटल में वो तमाम सुविधाएं आज हैं जो मेट्रो पॉलिटीन सिटीज में लोगों को मिला करती थे हम इस होटल के अंदर भी आपको दिखाने का प्रयास करेंगे कि जो सुविधा यहां है वो निश्यत रूप से फाइव इस्टार तरज पर है और तमाम ऐसे लोग जो आसपास के भी जीलो में हैं वो अब यहां से बुकिंग करा कर अपने आपको अत्यांत गौरोश साली महसूस भी कर रहे हैं जनपद मिर्जापूर के महमानों में इस बात के भी बहुत खुशी देखी जा रही है कि जब वो यहां आएंगे स्रीजी होटल में महमान बनके तो भरपूर स्वागत का भी इंतजामात होटल के दौरा किया जा रहा है आप बेख़ौफ होके चिंता मुक्त होकर यहां आप गाड को हैंडवर करिए और गाड की जिम्मेदारी है कि यहां से बहतर तरीके से गाड़ी को पार्ग करके और आपको चाभी हैंडवर कर देगा तो इस तरीके की जो अरेज्मेंट है यह जो बेवस्था है यह लोगों को अपनी तरफ बहुत ही लुभा रहा है जब अ मिर्जापूर के शान, मिर्जापूर का गौरो श्रीजी होटल में हम आ चुके हैं और यहां प्रवेश द्वार पर ही इस तरीके से आपका स्वागत होगा जो आप कभी नहीं भूलेंगे अब इस मरडी स्वागत के साथ यह जो जूमर है यह अत्याधुनिक ब्यवस्था स सुसजित इस प्रकार के जूमर्स तमाम फाइब इस्टार होटलों में ही होता है और जनपद मिर्जापूर में श्रीजी में प्रवेश द्वार में बड़े बड़े जूमर्स भी आपका स्वागत के लिए निरंतर जगमगाते रहते हैं श्रीजी होटल के बारे में यह तक अहसास भी होगा और आपको निरंतर इस बात का तस्दीक करता हुआ समझ में आगा कि वास्तों में श्रीजी में दी गई जो अरेज्मेंट है जो बेवस्ता है वो निसंदे विस्विस्तरी लोक्चों कहते हैं बहुत ही अत्याधुनिक तरीके से यह सारा इंतजाम है और लोगों को बहुत पैदल भी चलने की जुरुत नहीं है चाहे वो किसी भी जाए चाहे वो चौत है मंजिल पे जाए चाहे पांचमें मंजिल पे जाए जिस तरीके से अब हम सेकेंड्ट फ्रोर में आ चुके हैं और second floor की जो खासियत है जो यहां का विशेश जो पहचान है वो यहां के रेश्टोरेंट के बारे में बताया जाता है नेसंदेश, संपून, जनपत, मिर्जापुर में इस्थित श्री जी होटल के रेश्टोरेंट की चर्चा आज सर्वत्र हो रही है यहां का जो अरेश्मेंट है वो गेश्ट के लिए भी वियाईपी ट्रीटमेंट लिया जाता है बहुत ही हाइजिनिक गुरवत्ता से युक्त तमाम ऐसी रेश्पी आपको यहां मिल जाएगी जो शायद आपको अपनी तरफ निरंतर आकर्शित भी करेगी जितनी भी सामगरी है वो बहुत ही गुरवत्ता पुरवक और बहुत ही हाइजिनिक तरिके से जो इंतजामात के जाते हैं शायद यही कारण है कि लोग यहां अपने फैमली के साथ आते हैं बहतर पार्किंग का आनन लेते हैं इस रेश्टोरेंट का भरपूर मनोरंजन के साथ स्वाद को भी अपने साथ इस मरण में ले जाते हैं दरसल रेश्टोरेंट में भी जिस तरीके से अरेज्मेंट किया गया है उसमें अगर आप फैमली के साथ आ रहे हैं या कोई party celebrate करना चाहते हैं, चाहे वो ring ceremony हो, birthday party हो, या कोई भी occasional party भी अगर आप यहां करना चाहते हैं, तो पूरा इंतजाम दिया जा रहा है, ताकि आपको party में कोई चिंता न रहे हैं और भरपूर आप party का भी इंज्वाइ कर सकते हैं, फिलहाल जिस तरीके से जो seating arrangement है, वो यहां का arrangement का लुफ्त उटा सके और निसंदे है, इस बात की लोग तस्दीक भी कर रहे हैं कि वास्तों में श्री जी होटल में जो restaurant का arrangement है, वो निसंदे अत्यंत गुडवत्ता पून है, और विस तरीक गुडवत्ता से पढ़न पून, यहां तमाम arrangement आपको मिल जाएंगे, श्री जी होटल में इस्थित हवेली restaurant की चर्चा अखेल सरवाधिक सरवत्र हो रही है, इस बात की भी चर्चा है कि सिर्फ नाम हवेली नहीं है, बलकि वहां का जो बातावरण है, जो arrangement है वो बिलकुल राजा रजवारे के जैसे जो जमान में जो हवेलिया हुआ करती थी, तो यहां बहतरीन तरीके से विसुस्तरी गुडवत्ता के म्योजिक सिस्टम को भी फिट किया गया है, अत्या धुरिक संसाधन, लाइटिंग, म्योजिक के अलामा, CCTV कैमरे से भी संपूर परिसर की सेकेवटी की भी पूरी इंतजामात की गई है, फिलहाल जनपत मिर्जाप खिलापूर में श्रीजी होटल के इस हवेली रेश्टोडेंट में तमाम ऐसे मीटिंग्स भी आयोजित हो रहा है, जो साथ में सफल पूरवक्त मिटिंग का भी आयोजिन हो रहा है और बहतरीन रेश्टोडेंट का भी लोग छुथ हूँ अधा रहे है बिलहाल यहां के रे हाईजिनिक्ट बेंजन का अगर आपको लुफ्ट उठाना है तो शायद जिस तरीके से होटल संचालक का दावा है निश्यत रूप से आपको भी यहां के इस अरेज्मेंट का लुफ्ट अवस्च उठाना चाहिए रेश्टोरेंट की खासियत के बारे में एक बात तो जानना अत्यनत आवश्यक भी है कि जो यहां के रेश्टोरेंट की जो सामगरी है वो अत्यनत हाईजिनिक होने के बावजूद जो इसके प्राइस लिष्ट है जो रेट है वो बहुत ही सामान है शायद यही करण है कि जनपद मिर्जापुर के उन तमाम परिवारों को भी है कैसा लगा आप जी अभी तो अच्छा लगा है अभी आए हम नाम सुना था काफी हमने तो हमने सुचा कि एक बाट काई करें एक चीज इस श्रीजी होटल का लोग कैमरे में कैद करना चाहते हैं दरसल यहां कि जो बनावट है वो अत्यनत आकर्शित करने वाली बनावट जो कलाकृती है हर मोड पे हर एंगिल पे आपको एक बहतरी नजारा प्रतीत होगा चुकि हाँ से बना ऐसा कलाकृती ऐसी स्मृतियां और जिस तरीके से चित्रों का जो प्रदरसन किया गया है जो उप्योग किया गया है वो चित्र कला वो आपको अपने तरफ बहुत आकर तो जिस पैटन पर सीलिंग आप देखेंगे इस होटल की जो सीलिंग है सेम पैटन पर आपको अर्थ भी दिखाई देगा जमीन भी दिखाई देगा तो यह जो कंबिनेशन है यह अपने आप में अत्यंत आकर्शित करने वाला यह पहल है निश्चित रूप से तमाम ऐसे जो गेश्ट हैं उनका यह मानना है कि इस तरीके की बनावट देखकर वो निसंदे अपने आपको बड़े शहर में होना मानते हैं लेकिन जनपद मिर्जापूर में श्रीजी होटल के दौरा निर्मित निर्मार किये गए इस प्रक्रिया को आज सरवाधिक लोगप्रियता मिलत से भी नजर आ रही है चूकि हवेली का तरज हवेली का जो नाम दिया गया है उसी तरज पर यहां अरेज्मिंट भी आप देख सकते हैं शायर यह पहला ऐसा होटल है जहां निरंतल मशाल जलता रहता है और यह मशाल देखने की इच्छा सक्ती भी तमाम लोगों के अंदर जागरित हो रही है दूर धराज से लोग आ रहे हैं सिर्फ इस मशाल को देखने के लिए और लाइन से आपको हर कमरे के बाहर एक मसाल जलता हुआ निरंतर दिखाई देगा मसाल जलता हुआ देख यह तमाम ऐसे परेटकों को सहलानियों को गेश्ट को और तमाम ऐसे कारिक तरीके से बड़ा फिल्ड है ग्रीन बिल्कुल फिल्ड और उसके साथ मंडप का कारिकरम आप कर सकते हैं रिंग सर्मेनी का कारिकरम कर सकते हैं गेश्ट को रुकने के लिए परियाप्त मात्रा में अत्यंत आधुनिक संसाधन से युक्त जो कमरे हैं वो भी बेमिसाल है करता भी नजर आ रहा है दरसल श्रीजी होटल पैलेस के बारे में तमाम लोगों के बीच जो सरवाधिक मानने हैं लोगों के बीच यही प्रचलन है कि यहां पर जब आप शादी के लिए या किसी मांगलिक कारिकरम के लिए जगह बुक कराते हैं तो उसके बाद सिर्फ बाद करदी जिम्मेदारी अत्याधुनिक तरीके से होटल संचल्ग के दौरा किया जाता है जिस तरीके से हैं आरेजमेंट है वह इतना लगजिरियस है कि आप यहां अपने वी वी आईपी व याईपी प्रतिष्ठ अथि प्रतिषित सामान तमाम प्रकार के जो गेश्ट ह आप उनको सहर्स निमंत्रण दे सकते हैं और आपको ये प्रतीत होगा कि आपका ये निर्णे सर्वाधिक सर्वोत्म सही निर्णे साबित हो सकता है आपके जो भी गिष्ट यहां आएंगे चुकि यहां विसाल एक बड़ा हॉल है जिसमें फुली एर कंडिशन के साथ अत्या परियाप्त मात्रा में रूम्स बनाए गये हैं और यहां के रूम्स की खासियत भी है कि आपको डबल बेट सिंगल बेट के अलामा यहां विवात के दोरान होने वाले तमाम मांगलिक कारिकरमों के लिए उपीवक्ट इस्थान भी है सारे कारिकरम शादी ब्याह का आप यह इस तरीके कारिकरम आयुजित कराना चाहते हैं, तो यहां पर आपको पहले से ही booking करा लेना चाहिए. फिलहाल जिस तरीके से जन्पद मिर्जापुर में स्रीजी होटल में अब लोग तमाम कारिकरम आयुजित करके अपने आपको बहतर महसूस करते हैं, तो ये भी जाना जरूरी है कि ये स्रीजी पैलेस होटल है कहां तो आपको बता दें कि लालडिकी के पास राम बिलाज चौरहा के नजदीक इस होटल में इस वक्त बेहतर पार्किंग के साथ साथ एक बहुत ही विशाल गार्डेन भी आपको मिलेगा जिसमें अगर आप चाहें तो उस गार्डेन का प्रियोक करके आप बफे सिस्टम के तहट कारिकरम आयोजित करा सकते हैं साथ में जो म्यूजिक के कारिकरम होते हैं इस्टेज के कारिकरम हैं उसके लिए भी बहुत विसाल जगह की उपलंधता भी बताई जा रही है देखें जो बैठने का जो अरेजमेंट है डाइनिंग है चाहे आप तहलते हुए आप पूरे प्रोग्राम का आनंद लीजे बैठ के लीजे कल दो है तो की उपलाउ सब्सक्राइशर कもし उस्मिटने का भीजे ठाएक तो कर में है प्रहू जो भी भीजे है च्रुई कर दो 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 कर हर दो कि एसमी तको को एंगा हुम एन्यार को बादयों भी हम एंग कर दो भादय कि इन हम एंगो पुछ भी लिंग कि अजब को कर दो कर दो हो ता ब दो कर दो कर देका प्रफस्ट की बारा सब्सक्राइब तुछाए जटाए भारो अज़ै किता अद्धा है खरinas वो को दो से टांग, किसा भी को बानों हुआगाओ हुआए हुआए हुआ हुआए हुआए हुआ